Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से माध्यमिक और उच्च माध्यमिक सातवें चरण से संबंधित है। वैसे तो हमने बहुत सारे न्यूज़पेपर कटिंग पढ़े हैं, जैसे आज न्यूज़पेपर को भी हमने पढ़ा है, लेकिन सबसे अच्छे तरीके से हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में दिया गया, क्योंकि इसमें अपडेट दिया गया सातवें चरण के बारे में, तो बहुत विशेष है सातवें चरण के अभ्यर्थियों के लिए, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक यानी STET 2019 के अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ा गुड न्यूज़ है। बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे। डेट तो क्लियर नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो आपको जानना चाहिए। अगर इस तरीके से होता है तो एक मुस्कान आपके चेहरे पे देखने को मिल सकता है। क्या कुछ है पूरा अपडेट जानेंगे इस न्यूज़पेपर के हिसाब से। और इसके साथ ही हम आपको बताते चले कि ये जो न्यूज़पेपर कटिंग है हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का है, आज का है, यानी 31 अगस्त 2022 का पटना का संस्करण, और ये न्यूज़ आपको पेज नंबर 6 पे देखने को मिल जाएगा। इसका हेडिंग क्या कुछ बनाया गया है? इसका हेडिंग बनाया गया तीन साल की प्रक्रिया में मिले सिर्फ 2716 शिक्षक, मात्र 2716 शिक्षक। ऐसा नहीं है कि 3000 की बहाली हो रही थी, नहीं, बहाली जो चल रहा था वो 32,714 पदों पे हो रहा था, जिसमें 2716 शिक्षक मिले। आगे लिखा गया है 30,000 पद रह गए खाली, 30,000 नहीं है, दो कम है 30,000 में, लेकिन इन्होंने अच्छा लिखा है 30,000 पद रह गए खाली। 32,714 पे पदों पे बहाली, 2716 शिक्षक मिले, 30,000 पद खाली। अब समझिए किस तरह का बहाली प्रक्रिया चल रहा था। बहुत पहले हमने कहा था कि STET 2011 के अभ्यर्थी हैं और ये जो बहाली प्रक्रिया चल रहा है एक टाइम पास की तरह चलेगा, और वही टाइम पास हो रहा था 2716। समझिए कि कितना रेशियो क्या है, 32,000 और 2000, समझिए क्या कुछ हो रहा है। लेकिन गवर्नमेंट ने इस चीज़ को देख लिया है, क्या कुछ कह रहे हैं खुद ही देखिए आप। इसके साथ ही हम आपको बताते चले कि अगर ऐसा होता है सातवां चरण निश्चित रूप से आना चाहिए और आएगा भी, और जल्द से जल्द नोटिफिकेशन इन्हें देना चाहिए ताकि जो आगे का भविष्य है, बिहार का भविष्य की बात कर रहा हूं, भविष्य की क्यों बात कर रहा हूं, क्योंकि जो शिक्षक हैं, जो शिक्षक हैं वही भविष्य निर्माण करता होते हैं। क्यों? क्योंकि वो बच्चों को पढ़ाते हैं। बच्चे, आज के जो बच्चे हैं ना, कल के भविष्य हैं। अगर उन्हें शिक्षक नहीं मिलेगा तो कैसे आगे का, आगे बिहार का विकास होगा। आपने कहा दिया प्रत्येक पंचायत में हाई स्कूल होगा पहले कहा, फिर उच्च माध्यमिक आपने कहा, लेकिन शिक्षक भर्ती हुआ नहीं हुआ। बच्चे स्कूल जाते हैं, हमने लाइव वीडियो भी दिया आपको, बच्चे स्कूल जाते हैं, अटेंडेंस बनता है, फिर वापस चले जाते हैं। ये शिक्षा व्यवस्था है माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का। ये चीज़ हमने दिखाया भी है, लाइव भी दिखाया है, इधर न्यूज़पेपर में भी आ रहा था। तो ये चीज़ नहीं होना चाहिए कि इसको जल्द से जल्द, जितना जल्दी हो सके उतना जल्द से जल्द करते हुए, जल्द से जल्द सातवां चरण माध्यमिक उच्च माध्यमिक का नोटिफिकेशन निकालते हुए जल्द से जल्द बहाली प्रक्रिया पूर्ण करा लेना चाहिए। वैसे क्या कुछ सातवें चरण के बारे में लिखा गया है, जो मेन पॉइंट है, जो पढ़ने के बाद आपके मतलब एक खुशखबरी हो सकता है एक मुस्कान आपके चेहरे पे आ सकती है, तो ये पढ़िएगा। पहला चीज हम इसको देख बता देते, पहला पॉइंट, सामाजिक विज्ञान को छोड़ सभी विषयों के अधिकांश संख्या में पद खाली, अधि-, अधिसंख्य संख्या में खाली पद रहे, यानी देखा जाए तो बहुत ज्यादा सामाजिक विज्ञान छोड़ दीजिए, बाकी सभी में पद खाली रह गए। दूसरा पॉइंट जो आपके लिए है, अब छठे चरण को समाप्त कर सातवां चरण आरंभ करेंगे दीपक सिंह। अपर मुख्य सचिव दीपक सर ने कह दिया कि छठा चरण को अब समाप्त कर देंगे, सातवां चरण स्टार्ट करेंगे। STET 2019 की जो भर्ती प्रक्रिया, जो लगभग इंतजार कर रहे हैं, बेरोजगार हैं, रोड पे हैं और शिक्षकों की कमी है, उन्हें अब लगता है रोजगार मिल जाएगा, क्योंकि ये छठा चरण जो है ना, नाक में दम करके रख दिया था, लगता ही नहीं था कि खत्म होगा, लेकिन फाइनली ये घोषणा हो गया कि छठा चरण समाप्त करेंगे और सातवां चरण करेंगे। बहुत जरूरी था, आज समझ में भी आ गया। बहुत पहले से हम कह रहे हैं कि ये नहीं हो पाएगा, ये मतलब बत्तीस हज़ार सात सौ चौदह पद दिखाइए, चाहे जितना पद दिखाइए, उतने अभ्यर्थी नहीं मिलेंगे, रियली में नहीं मिलेंगे। एक ही तो विषय है जिसमें फाइट हो रहा, वो है सामाजिक विज्ञान, बाकी सब में शिक्षक नहीं मिलेंगे, क्योंकि STET 2011 के अभ्यर्थी भाग लिए थे, STET 2019 के अभ्यर्थी होते कि निश्चित रूप से सारा, सारा जो सीट है वो निश्चित रूप से फुलफिल हो जाता है। फिलहाल आगे इसको भी पढ़ेंगे, लेकिन एक और जो उन्होंने एक जगह और कुछ कहा है, पूरा बयान भी पढ़ लेते हैं, इसे पढ़ लेते हैं, जो मेन चीज़ है उसे पढ़ेंगे, फिर बाद में बाकी सब। योग्य शिक्षकों का अभाव देखा गया, सक्षम आवेदक थे भी तो काउंसलिंग एवं अन्य चयन प्रक्रिया में कम शामिल हुए। जाहिर सी बात है, दूसरे रोजगार में लग गए होंगे, बहुत सारी चीजें होगा, आवेदन कर दिए होंगे, नहीं गए होंगे, दूसरे जगह कार्यरत भी होंगे, तो इसीलिए सक्षम आवेदक थे भी तो काउंसलिंग एवं अन्य चयन प्रक्रिया में कम शामिल हुए। 2011 एसटीटी उत्तीर्ण आवेदक थे। देखिए ये चीज इन्होंने भी लिखा है कि 2011 एसटीटी उत्तीर्ण आवेदक थे, 19 वाले पे भी थोड़ा दया करना चाहिए, तो वो भी भाग ले लिए होते तो सीट दिखता कि कैसे फुल होता है। चलिए बेरोजगारी दूर हो जाती है, इस पे देखना चाहिए गवर्नमेंट को। फिलहाल जो होना था हो गया, लेकिन अब, अब तेजी करना चाहिए। 2022 में नियुक्ति पूर्ण हो रही है तो ज्यादातर कहीं और कार्यरत हो गए होंगे। सातवें चरण में यह समस्या नहीं आएगी क्योंकि 2019, दो, देखिए यहां इन्होंने लिखा है सातवें चरण में यह समस्या नहीं आएगी क्योंकि 2019 एसटीटी में ही अस्सी हजार उत्तीर्ण हो चुके हैं। जी हाँ, ये सही बात है कि अस्सी हज़ार मेरिट नॉन मेरिट सारे, चलिए छोड़िए उस पर बहस करेंगे फिर दिक्कत हो जाएगा, लेकिन अगर कुछ नियमावली चेंज करके करते हैं तो उन्हें फ़ायदा हो जाएगा। तो ये चीज़ है, देखिए कोई मेरिट में है उन्हें देना चाहिए, नियमावली चेंज करते हुए अगर करते हैं तो भी कोई बहस नहीं है, लेकिन जल्द से जल्द बहाली प्रक्रिया अपनाइए, जो भी चीज़ें करना है कीजिए, लेकिन जो बेरोजगारी का जो दाग लगा हुआ है ना कि बेरोजगार हैं, स्टेट उत्तीर्ण होते हुए भी रोड पे घूम रहे हैं, वो दाग खत्म हो जाना चाहिए। लोग सोचते भी हैं पता नहीं जॉब लगेगा या नहीं लगेगा, जबकि आप जानते हैं कि सारा जगह रिक्ति है। उच्च माध्यमिक प्रत्येक पंचायत में अपने कर दिया, वहाँ कहीं शिक्षक नहीं है, बच्चे जाते हैं स्कूल और वहाँ से अटेंडेंस बना के लौट आते हैं। कैसा है सरकारी स्कूल में क्या व्यवस्था होगा, सोचिए जहाँ से ऐसा होता होगा। अगर आपको देखना है कि लाइव हमने एक वीडियो भी डाला था इससे पहले, दस दिन पहले या बारह दिन पहले हमने डाला था। तो ये कहना किसका है कि क्योंकि ये जो पॉइंट जहां हमने टिक किया है ये कहना किसका है, तो ये कहना है दीपक कुमार सिंह, अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग का। तो ये दीपक सर का कहना है कि सातवें चरण में ये समस्या नहीं आएगी क्योंकि 2019 एसटीटी में ही अस्सी हज़ार उत्तीर्ण हो चुके हैं, निश्चित रूप से ये समस्या नहीं आएगी। लेकिन कब कीजिएगा सातवें चरण के लिए, तो बेचैन है सभी, बहुत जल्द कीजिए, जितना तेजी से करना है कीजिए आप। ये चीज़ भी लाइन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण था कि सातवां चरण आरंभ करेंगे, कब करेंगे ये डेट दे दीजिए। निश्चित रूप से आप सितंबर मंथ में स्टार्टिंग में ही, फर्स्ट वीक में ही आप नोटिफिकेशन इसका निकाल दें, क्योंकि छठा कंप्लीट हो गया, आप सातवां स्टार्ट कर दीजिए। और इससे फ़ायदा प्राइमरी वाले को भी होगा, कैसे होगा ये भी हम आपको बता दें। हम ये नहीं कह रहे हैं कि मत देखिए, ऐसा कुछ नहीं है, प्राइमरी का भी जरूरी है, जरूर निकाले, तेज़ी से निकाले, उसका भी कार्य कीजिए, क्योंकि वो आंदोलन कर रहे हैं, पाँच तारीख को भी जा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं। तो ये चीज़ को मतलब थाम लीजिए ना कि बहाली करना ही है, रिक्ति है ही, तो क्यों नहीं कर रहे हैं, कर देना चाहिए। और यहाँ पे अगर एस्टेट 2019 का पहले होता है कि बहुत सारे अभ्यर्थी उसमें चले जाएंगे, फिर रिक्त तो जो पद है उसके बाद बढ़ जाएगा, जिसका कम मेरिट भी है उसका भी 1 to 8 में हो जाएगा। फिलहाल इस पर चर्चा नहीं कर रहे हैं, अब पढ़ेंगे क्या कुछ लिखा गया है। पटना हिंदुस्तान ब्यूरो, राज्य के 9360 माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक स्कूलों में बत्तीस हजार सात सौ चौदह रिक्त पदों पर तीन साल की कवायद के बाद नियुक्ति के परिणाम हताश करने वाले आए हैं। एक तरफ सातवें चरण नियोजन को शीघ्र शुरू करने के लिए अभ्यर्थी आंदोलनरत हैं, दूसरी ओर शिक्षा विभाग की नियुक्ति प्रक्रिया के तहत योग्य अभ्यर्थी ही नहीं मिले। एक तो रोड पे घूम रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, दूसरा अभ्यर्थी ही नहीं मिल रहा है। ये सोचने वाली बात है कि ऐसा क्या है, कौन सा प्रक्रिया अपना लिए है, कैसा हो रहा है। सरकार सोचिए और जल्द से जल्द सातवां चरण दीजिए। दो चरणों में 30 जुलाई और 26 अगस्त को बांटे नियुक्ति पत्र के विवरण सरकार को जिलों में मिल चुके हैं। शिक्षा विभाग ने जो छठे चरण की नियुक्ति की फाइनल रिपोर्ट तैयार की है उसके मुताबिक महज 2716 शिक्षक राज्य भर में नियुक्त हुए हैं। इसमें हाई स्कूल में 2048 जबकि प्लस टू में महज छह सौ अड़सठ मात्र शिक्षक मिले। प्लस टू का देखिए सारा पद रिक्त रह गया। इसके बाद देखा जाए तो उनतीस हजार नौ सौ अंठानवे पद अर्थात 91.6% खाली रह गए। अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह ने यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि अब सातवां चरण हम शीघ्र आरंभ करेंगे। जाहिर सी बात है, मतलब ये हुआ बात कहने लगा, शीघ्र आरंभ करेंगे, शीघ्र भर्ती प्रक्रिया करेंगे, क्योंकि प्रत्येक पंचायत में हमने कहा आपने नहीं कहा था, सीएम का ये कहना है, नीतीश जी का कहना है। तो उन्होंने कहा कि प्रत्येक पंचायत में प्लस टू होगा तो इसके लिए शिक्षक बहाली होनी चाहिए, तो सारा रिक्ति जोड़ते हुए बहाली प्रक्रिया अपनाना चाहिए। कि इन्होंने कहा कि सातवां चरण हम शीघ्र आरंभ करेंगे, शीघ्र नहीं फर्स्ट वीक में आप नोटिफिकेशन दीजिए, बहुत अच्छा हो जाएगा। और गुड न्यूज़ है उन अभ्यर्थियों के लिए जो सातवें चरण का इंतजार कर रहे हैं माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का। नियुक्ति की यह स्थिति से एक बात स्पष्ट है कि नौवीं से बारहवीं तक के सरकारी स्कूलों में नामांकित करीब सैंतीस लाख छात्र छात्राओं को मौजूदा शैक्षणिक सत्र में भी बिना शिक्षक की पढ़ाई करनी होगी। यानी बिना शिक्षक का पढ़ाई, कौन सा पढ़ाई होगा, अटेंडेंस बनेगा, घूमिए, यही तो पढ़ाई हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नियुक्ति की यह रिपोर्ट हर पंचायत में एक प्लस टू संचालित करने के सरकार के संकल्प को भी करारा झटका है। यानी ये चीज हम पहले से कर रहे हैं, करारा झटका है। प्लस टू होगा प्रत्येक पंचायत में, शिक्षक नहीं, कैसे पढ़ाई होगा आप खुद समझ रहे होंगे। हाई स्कूल में छठे चरण की नियुक्ति के तहत 84.64 फीसदी, जबकि प्लस टू में 96.56 फीसदी पद खाली रह गए। तेरह हजार तीन सौ पच्चीस हाई स्कूल शिक्षक पदों के विरुद्ध महज 2048, यानी इतना परसेंट, जबकि प्लस टू में उन्नीस हजार तीन थ्री एटी नाइन पदों के विरुद्ध केवल छह सौ अड़सठ इतना परसेंट ही मिले हैं। सबसे अधिक सामाजिक विज्ञान विषय में भीड़ रही, शेष विषयों में अधिसंख्य पद खाली रह गए। पटना में नहीं मिले शिक्षक, बाकी सब पटना वगैरह के बारे में दिया गया है, प्रत्येक जिले के बारे में दिया गया है, लेकिन ये चीज़ उतना अपडेट नहीं है। थोड़ा सा पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, लेकिन उतना अपडेट आपके लिए नहीं है, सातवें चरण के लिए नहीं, क्योंकि ये रिक्ति और बढ़ेगा, बढ़ेगा तो वो फाइनल अगर आता है तो आपको जरूर बताया जाएगा। और गिनती का सैकड़ा लगाएं तो ये भी आप पढ़ लीजिएगा। फिलहाल आपका हम टाइम व्यस्त नहीं करेंगे। और गुड न्यूज़, जो सातवें चरण के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए गुड न्यूज़ कि छठा चरण का घोषणा लगभग हो गया न्यूज़पेपर के हिसाब से कि छठा चरण समाप्त, सातवां चरण स्टार्ट करेंगे। ये बहुत जरूरी था और शीघ्र करेंगे, ये भी इस पेपर में लिखा गया। अगर इस तरीके से होता है तो स्टेट अभ्यर्थियों के चेहरे पे मुस्कान जरूर आ जाना चाहिए। और ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। और हम भी चाहते हैं कि जल्द से जल्द फर्स्ट वीक में नोटिफिकेशन निकाल दें, निकाल देना चाहिए सरकार को, क्योंकि जो स्थिति है इससे होगा कि क्यों दिली इच्छा है मेरी भी, क्योंकि इससे होगा क्या, ये होगा कि शिक्षक मिल जाएंगे। जो बच्चे जाते हैं ना स्कूल में, कोई एक भावना लेके जाते हैं कि हमें शिक्षक मिलेंगे, एक गुरु मिलेंगे जिससे मेरा भविष्य उज्जवल होगा, लेकिन शिक्षक नहीं है, वो जाते हैं अटेंडेंस बनाते हैं चले जाते हैं। कैसा लगता होगा उन बच्चों को, कैसा लगता हो उस स्कूल के हेडमास्टर को, कैसा लगता हो उस गांव के आम जनता को। इस पे ध्यान देना चाहिए सरकार को, जल्द से जल्द ये बहाली प्रक्रिया अपनाना चाहिए, जल्द से जल्द सातवां चरण स्टार्ट करना चाहिए, जितना जल्दी हो सके, जितना तेजी हो सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।